सर्दियाँ आ चुकी है और सर्दियाँ आते ही लड्डू खाने की क्रेविंग तो होती है और आज वाले जो ये लड्डू है ना, ये तो खाने में इतने टेस्टी है ना, साथ ही में इसके हेल्थ बेनिफिट तो ऐसे ना आप गिनते गिनते थक जाओगे पर बेनिफिट्स ख़त्म नहीं होंगे, बहुत टेस्टी बनते हैं। तो इसके लिए आपको सारे ड्राई फ्रूट्स और नट्स चाहिए। अब आपको करना क्या है, कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच घी गरम कीजिए, उसमें एक कप बादाम, वन फोर्थ कप पिस्ता और वन फोर्थ कप ही आपको लेना है अखरोट और इसे दो मिनट के लिए एकदम कम फ्लेम पे आपको भून लेना है। हमने घी कम ही डाला, आप चाहे तो ज़्यादा घी में भी इन्हें रोस्ट कर सकते हो या इस तरीके से कम घी में भी करोगे ना तो भी फ्लेवर उतना ही अच्छा आएगा। अब वन फोर्थ कप डालेंगे flax seeds, one fourth cup pumpkin seeds, one fourth cup melon seeds और वन फोर्थ कप ही सनफ्लावर सीड्स लिए हैं। इन्हें भी हम दो मिनट के लिए कम फ्लेम पे भून लेंगे। आपको ध्यान रखना है फ्लेम कम ही रखनी है, फ्लेम हाई बिल्कुल भी नहीं करनी है और भारी तले का बर्तन लेना है ताकि सारी चीज़ें एकदम इवनली गर्म हो जाए, इवनली रोस्ट हो जाए। अब आप डालेंगे वन फोर्थ कप हम इसमें किशमिश लिया है, one fourth cup desiccated coconut लिया है, दो बड़े चम्मच सफ़ेद तिल और दो बड़े चम्मच ही हमने यहाँ पे पोपी सीड्स लिया है। इसे भी हम दो मिनट के लिए भून लेंगे। फ्लेम कम ही रखनी है, हाई फ्लेम नहीं करनी है। जैसे दो मिनट हो जाए ना बस, अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और सारी चीज़ों को ठंडा होने देंगे, रूम टेम्परेचर पे आने देंगे। अब आप चाहे तो मिक्सर जार में इसका एकदम फाइन पाउडर बना सकते हो, जैसे बच्चे कई बार होता है ना नहीं खाते हैं या बड़ों लोग लोगों को भी नहीं पसंद होता है, या फिर इस तरीके से चॉपर में हल्का सा क्रश कर सकते हो। उससे क्या होगा, हल्का सा पाउडर बन जाएगा, हल्का सा क्रश हो जाएगा, तो खाने में ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आपकी मर्जी, आपको जैसे चाहिए आप वैसे कर सकते हो। एक कप हमने यहाँ पे डेट्स लिए हैं, डेट्स के सीड्स निकाल के मैंने इन्हें कट कर लिया। टोटल मेजर किया ये एक कप हो चुका है। इसे मिक्सर जार में पीस लिया है। जब आप कट करके पीसोगे ना आराम से ये पीसने में आ जाएगा। ये हमने डाल दिया। साथ ही में एक चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे फ्लेवर के लिए और दो बड़े चम्मच हम यहाँ पे पिघला हुआ घी डाल देंगे बाइंडिंग के लिए। अगर आपको लगे बाइंडिंग नहीं हो रही है, ज़रूरत है घी डालने की, तो आप थोड़ा घी बाद में और भी डाल सकते हो। अब बारी आती है इसे मिक्स करने की, तो इसे आपके बहुत ही आराम से मिक्स करना है क्योंकि डेट्स है वो इकट्ठे हो गए हैं, तो इसे आपको रब करते करते मिक्स करना है ताकि इवनली ये मिक्स हो जाए और जब हम लड्डू बांधे तो लड्डू बन पाए। अच्छे से जब मिक्स हो जाए तब आपको इसके छोटे छोटे लड्डू बनाने हैं। इसके लड्डू बिल्कुल भी बड़े बड़े नहीं बनाने हैं, छोटे लड्डू बनाने हैं और एक दिन का एक ही लड्डू खाना है, उससे ज़्यादा लड्डू नहीं खाना है क्योंकि ये ड्राई फ्रूट्स और नट्स के हैं जो ज़्यादा खाने पे गर्मी भी करते हैं। तो अगर आपको इसके सिर्फ बेनिफिट चाहिए, इसके बैड बेनिफिट्स नहीं चाहिए, तो इतनी ही क्वांटिटी का लड्डू बनाइए, एक लड्डू एक दिन का खाइए और साथ में कोशिश कीजिए अगर आप दूध पी सको तो एक गिलास गर्म दूध ज़रूर पीना। इसके हेल्थ बेनिफिट तो ऐसे हैं ना कि आप खाते रह जाओगे, टेस्ट में भी अच्छे हैं, हेल्दी भी है और बनाने में तो देखा ही कितने ईजी है। तो रेसिपी ट्राई ज़रूर करना और अगर ट्राई करते हो और अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और कमेंट करके बताना आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।